हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम आपके साथ, अपने दर्शकों के साथ जिस विषय पर चर्चा करने वाले हैं, ये आपका बहुत मनपसंद विषय है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप हमारे इस सब्जेक्ट को, इस कार्यक्रम को बहुत अधिक मात्रा में पसंद कर रहे हैं। आपको ये बहुत पसंद आ रहा है, इसके लिए हम तहे दिल से आपके बहुत बहुत धन्यवादी हैं, आपके शुक्रगुजार हैं। तो साथियों, इसका नाम है विषय का मंथली लव राशिफल और ये जुलाई 2023 से संबंधित है। तो आज हम जो चर्चा करने वाले हैं इस कार्यक्रम में, जो आप कन्या लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, यानी कि जिनका विर्गो असेंडेंट है, विर्गो असेंडेंट बेस्ड जो पर्सन्स हैं, उनके विषय में चर्चा होगी। उनके विषय में जानकारी आपको देंगे कि भाई जुलाई 2023 में जो ट्रांजिट में प्लेनेट्स की पोजीशन है, ग्रहों की स्थिति है, उस आधार पर आपकी जो लव लाइफ है कन्या लगन राशि के जातकों की, वो किस डायरेक्शन में जाने वाली है, कितने पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं इस महीने जुलाई में 2023 में, या कितने नेगेटिव। तो इस बात की चर्चा हम आपके साथ करने वाले हैं। लेकिन आप ये भी जानते हैं, हमारे बहुत से दर्शकगण जो इस प्रोग्राम को हमारे देखते हैं रेगुलर बेसिस पे, कि हम जब भी लव राशिफल की बात होती है तो हम मुख्य तौर पे पांच पॉइंट्स होते हैं, फाइव पॉइंट्स जिन पर हमारी डिस्कशन होती है, और जिसमें नंबर वन पॉइंट होता है सिंगल जातक, जो सिंगल हैं अभी तक, चाहे वो फीमेल हैं चाहे मेल हैं, उनके विषय में बात करते हैं कि भाई ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ये पॉसिबल है कि आपका मित्र जो नहीं बन पाया है अभी तक, जिसकी वजह से आप अभी तक सिंगल हैं, तो क्या अब संभावना है क्या इस महीने कुछ ग्रहों की तरफ से कुछ ऐसा संकेत है कि आपको आपका एक अच्छा मित्र मिल पाए, इसके विषय में जानेंगे। पॉइंट नंबर टू रहेगा कि आपके पहले से कहीं रिलेशनशिप चल रही है ऑलरेडी, या आपका अफेयर कहीं चल रहा है पहले से, तो उसमें किस प्रकार के रिजल्ट से जुलाई 2023 में आपको मिलेंगे, कितने पॉजिटिव कितने नेगेटिव, तो वो आपकी लाइफ कैसी चलेगी, कितनी प्रोग्रेस होगी आपके रिलेशनशिप में, या फिर अगर शादी की प्लानिंग कर रहे हैं तो क्या शादी का योग भी है क्या जुलाई 2023 में कि जो आप विवाह कर सकें, इसके विषय में भी बताएंगे। और पॉइंट नंबर फोर रहेगा कि जो विवाहित लोग हैं, यानी कि जो मैरिड कपल्स हैं, कन्या लगन राशि के जातक, उनका वैवाहिक जीवन कैसा रहने वाला है जुलाई 2023 में।
अब आते हैं पॉइंट नंबर फोर पे। आपकी मैरिज हो गई है, मैरिड हैं आप, लेकिन उसके बावजूद भी आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है। तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर अगर चल भी रहा है तो उसकी स्थिति कैसी रहेगी, उसको आप कितना एंजॉय कर पाएंगे जुलाई 2023 में, कर भी पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या कोई दूसरी प्रॉब्लम तो क्रिएट नहीं हो जाएगी, कोई आपके लिए समस्या तो नहीं बन जाएगा, कोई मामला कोई नया खड़ा तो नहीं हो जाएगा आपके अगेंस्ट। तो इस बात को लेकर के भी चर्चा आपसे करेंगे। अगर ऐसा कुछ होगा तो आपको सावधान करेंगे। और अंत में पॉइंट नंबर फाइव रहेगा कि आप फिलहाल वर्तमान में नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में पहुंच चुके हैं, यानी कि आपके मित्र के साथ आपका आज की डेट में कोई संपर्क नहीं है, कोई कांटेक्ट नहीं है किसी भी तरीके का, और आप ये चाहते हैं कि आप जैसे पहले उनके मित्र होते थे, पहले आपकी उनके साथ मित्रता होती थी, बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप थी, बिल्कुल उसी तरह से आगे भी हो। उसमें कुछ बाधाएं आ रही हैं या आएंगी, आसानी से जो आप सोच रहे हैं वो सब हो जाएगा या उसमें भी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा या नहीं हो पाएगा कुछ भी। इस बात को लेकर के क्या ग्रहों की ओर से संकेत रहेंगे इस जुलाई में, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे हम ये जानकारी भी। तो आइए कन्या लगन राशि के जो आप जातक हैं, सबसे पहले जो सिंगल जातक हैं उनके विषय में हम बात करेंगे और बताएंगे कि देखिए जो आप कन्या लगन राशि के सिंगल जातक हैं, चाहे आप मैन हैं या वेमेन हैं, यानी कि मेल हैं या फीमेल हैं, तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहली बात तो ये है कि आप का जो मित्र है, मैं पहली जुलाई से ही बात कर रहा हूँ और विशेष रूप से एक तरीके से पहली जुलाई से लेकर के और सत्रह जुलाई तक, पहली जुलाई से सत्रह जुलाई तक बात कर रहा हूँ मैं, का जो समय है पहले पंद्रह सोलह सत्रह दिन, यानी कि आधा महीना जो निकला है ये, उसमें तो एक तरीके से पहले जो हफ्ता है, एक हफ्ता, वो तो ऐसा ही जाएगा, उसमें तो कोई आपको किसी प्रकार के रिजल्ट मिलने की दूर तक कोई संभावना नहीं है। आप चाहें जो भी अपने मन में विचार करें, जो भी सोचें या जो भी एक्शन लें, उसका आपको कोई रिजल्ट्स नहीं मिलने वाला पहले आठ दिन। हाँ, आठ जुलाई से लेकर के और फिर 25 तारीख तक का जो समय होगा, ये आप नोट कर लें। 8 जुलाई से 25 जुलाई के बीच का जो समय होगा, इसमें जो मित्र यानी कि जिसको आप अपना मित्र बनाना चाहते हैं या जिसको अपना मित्र आप मान चुके हैं, मैं तो आपको यहाँ तक कहूँगा कि देखिए सबसे बड़ी समस्या आपके साथ क्या होगी इस जुलाई में कि आपने मित्र मान लिया, आप उसको चाहते हैं, मानते हैं, आपकी उनके साथ बातचीत भी होती है, मिलना जुलना भी होता है, लेकिन कहीं ना कहीं आप घबराते भी हैं, डरते भी हैं। और डर जो है वो कुछ बातों को लेकर के है, जो जैसा कि होता है, होना भी चाहिए। और वो डर इसी बात का कि भाई आज अगर मैं मान लीजिए इनके साथ मित्रता बढ़ाता हूँ या बढ़ाती हूँ तो आने वाले दिनों में कहीं ऐसा तो नहीं है कि मेरे साथ कोई खेल हो जाए, कोई चीटिंग हो जाए। आप आने वाले समय को लेकर के कुछ ज़्यादा परेशान रहेंगे और फैसला लेने में आप इसीलिए देरी भी करेंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे, सोच विचार ज़्यादा करेंगे बहुत कि अब मुझे क्या करना चाहिए, नेक्स्ट स्टेप मुझे क्या लेना चाहिए, करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए, मैं पीछे ही ठीक हूँ। कई बार आपके दिमाग में ये भी चीज़ें आएंगी कि नहीं मैं पीछे ही ठीक हूँ, मैं तो ऐसे ही ठीक हूँ, बहुत ज़्यादा मुझे नहीं करना इस आदमी के साथ या इस फीमेल के साथ, मैं चक्कर में नहीं पड़ना चाहता, मतलब डर, भय। लेकिन दूसरी ओर आपका बुद्धि भी काम करेगी, वो ये करेगी कि नहीं व्यक्ति तो मैंने देखा है, इसको परखा है, सब कुछ है, वैसे तो अच्छी सोच है इसकी, अच्छा काम करता है, सब कुछ ठीक है इसके साथ, तो फिर मेरे साथ क्यों गलत होगा। और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि जिसके विषय में आप इतना विचार, इतना ज़रूरत से ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं या करेंगे इस महीने जुलाई में, 8 तारीख से लेकर के और 25 जुलाई के बीच की बात कर रहे हैं हम, आपके मित्र का आपको बहुत अच्छा, उनका व्यवहार आपके साथ बहुत अच्छा रहेगा, उनका एटीट्यूड बहुत पॉजिटिव रहेगा आपको लेकर के, और बस इसी बात को लेकर के आपके मन में भय रहेगा कि आज तो है बहुत अच्छा, कल पता नहीं क्या हो, कल कहीं मेरे साथ कोई चीटिंग तो नहीं हो जाएगी, कोई धोखा तो नहीं हो जाएगा। तो लेकिन आपके मित्र का मैं आपको यहाँ पर अब एक बात और बताना चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा सोच विचार में समय ना गंवाएं। देखिए, आठ तारीख से मैंने पच्चीस तारीख बोला है आप सिंगल जातकों को कन्या लगन के। अब आपको मैं वो डेट दे रहा हूँ, अगर आप मेरी बात पर यकीन करते हैं, विश्वास करते हैं, तो जैसा हम कह रहे हैं अगर आपने ऐसा किया तो आपको उसमें सफलता मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी? देखिए, डेट हम आपको दे रहे हैं आठ तारीख से तेरह तारीख तक का जो समय होगा उसमें तो आप बेशक सोच विचार कर लें और जो भी जानकारी, जो भी इंफॉर्मेशन आप अपने उस मित्र के विषय में इकट्ठी करना चाहते हैं, बिल्कुल दिल खोल के करें। और उसके बाद तेरह तारीख से लेके पच्चीस तारीख के बीच में ज़्यादा समय नहीं है, आप उनको प्रपोज कर सकते हैं। प्रपोज कर दीजिए तेरह तारीख के बाद, और आपका ये प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाएगा उनके द्वारा, ये भी हम आपको बता दें। और प्रपोजल भी एक्सेप्ट हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपसे ज़्यादा आपका मित्र आप में इंटरेस्टेड है। जितने आप अभी घबरा रहे हैं या आपको भय लग रहा है, डर लग रहा है, वो आपके साथ ज़्यादा मित्रता बढ़ाने में इंटरेस्टेड है। और यही वो समय है तेरह तारीख से पच्चीस तारीख के बीच का। अगर ये समय आपने निकाल दिया तो फिर आप बाद में हाथ मलते रह जाइए। बाद में अगर आपने कोई एक्शन लिया उसका फिर आपको कुछ नहीं मिलने वाला नतीजा, और उसके लिए फिर आपको इरिटेशन होगी। तो ये जो है समय मैं बता रहा हूँ आपको, तेरह तारीख के बाद आप तेरह, चौदह, पंद्रह में आप उनको प्रपोज कर दीजिए। ये हम आपसे कह रहे हैं, अगर आपकी उनके साथ सब बातें ठीक हैं, आपके पास सारी इन्फॉर्मेशंस हैं, सब पॉजिटिव हैं, तो कर दीजिए। और ऐसी ही उम्मीद है ग्रहों के आधार पर कि सब ठीक ही है और होगा, तो आप प्रपोज कर देंगे तो आपका प्रपोजल उधर से पच्चीस से पहले पहले एक्सेप्ट भी हो जाएगा। तो ये तो स्थिति आपकी रहेगी कन्या लगन राशि के सिंगल जातकों की, बाकी आप पर निर्भर करेगा। हमने तो आपको ग्रहों की स्थिति के आधार पर आपका मार्गदर्शन कर दिया है, आगे एक्शन तो आपको लेना है। आगे बात करेंगे जिनका पहले से पॉइंट नंबर टू के रिलेशनशिप पहले चल रहा है या अफेयर कहीं चल रहा है, उनके हालात कैसे रहने वाले हैं भाई। तो मैं आपसे यही बताना चाहूँगा कि देखिए, ये जो जुलाई 2023 का महीना है, इसमें आप यानी कि कन्या लगन राशि के जो जातक हैं, तो पहला एक हफ्ता सात आठ दिन जो है शुरू के, इसमें तो कोई खास विशेष प्रोग्रेस हमें दिखाई नहीं दे रही है आप दोनों के बीच में, सब कुछ सामान्य ढंग से ही चलेगा। आठ तारीख के बाद से और तेरह तारीख तक थोड़ा सा आपके मित्र का आपके साथ और अधिक जुड़ाव होगा और वो आपसे और अधिक जुड़ेंगे। हाँ, यहाँ पर कमी अगर मुझे कहीं दिखती है और वो पूरे महीने ही दिखती है, आप थोड़ा सा, अब चाहे वो आपके ऊपर कार्य का प्रेशर है या आपका बहुत टाइट शेड्यूल है, वो फिर दूसरी चीज़ें हैं, उनके रहते हुए आप ज़्यादा समय ना निकाल पा रहे हों अपने मित्र के लिए या उनको समय ना दे पा रहे हों। लेकिन जहाँ तक आपके मित्र की बात अगर हम करें तो मित्र का आपके प्रति, मित्र आपके लिए समय भी निकालेगा और आपको समय निकालने के लिए भी कहेगा। आप भी उसकी बात को ऐसा नहीं है कि इग्नोर करेंगे, आप भी चाहेंगे कि ऐसा मैं भी उनके लिए टाइम निकाल सकूं। तो ये होगा पॉसिबल आठ तारीख के बाद, और तेरह तारीख के बाद से तो आप चाहे जैसे भी हो उनके लिए समय निकालने की कोशिश करेंगे ही करेंगे। तो ये मित्रता आपकी जो है चलती रहेगी, अच्छे ढंग से चलती रहेगी। इसमें किसी प्रकार का मुझे कोई बिगाड़ खाता या कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है। मैंने जैसा कहा कि एक से आठ तारीख तक तो सामान्य रहेगी स्थिति आप दोनों के बीच में, लेकिन आठ तारीख के बाद से ये चीज़ जो है थोड़ा सा बढ़ेगी आप दोनों के बीच में। मिलना जुलना, बातचीत करना, समय निकालना एक दूसरे के लिए कर पाएंगे आप ये। और ये पच्चीस तारीख तक सिलसिला ज़्यादा चलेगा। लेकिन विवाह का योग नहीं है साथियों। अगर विवाह की आपकी कोई इच्छा है तो अभी विवाह का योग नहीं है इस महीने। आगे बात करते हैं जो विवाहित महिला पुरुष हैं। पॉइंट नंबर थ्री ये है, उनका कैसा रहने वाला है। तो मैं प्रिय साथियों आपको बताना चाहूँगा कि देखिए, थोड़ा बहुत आपका जो जीवन साथी है, एक तो उसको हेल्थ के कुछ समस्याएं बन सकती हैं जिसका आपको ध्यान रखना चाहिए। इस बात के बहुत प्रबल संकेत मिल रहे हैं, इंडिकेशंस हैं ग्रहों की ओर से कि आपका जो लाइफ पार्टनर है उसको हेल्थ की समस्याएं बन सकती हैं। तो आपको उनकी केयर करनी चाहिए, आपको उनका ध्यान रखना चाहिए। और इसी बात को लेकर के थोड़ा सा वैवाहिक सुख में ज़रा थोड़ा सा डिस्टर्बेंसेस रहेंगे, कमी रहेगी। और बाकी कोई और ऐसी विशेष परेशानी वाली बात तो नहीं दिखती है। और बस थोड़ा सा यही है कि समस्या हेल्थ के लिए थोड़ा सा उनको आपको सावधान रहना होगा अपने जीवन साथी के हेल्थ को लेके। बाकी चीज़ें सामान्य लगती हैं वैवाहिक जीवन में। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर फोर के, आप मैरिड भी हैं लेकिन आपका कहीं पहले से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी चल रहा है, तो उसके हालात कैसे रहेंगे। तो मैं प्रिय साथियों आपको ये बताना चाहूँगा कि ये महीना कुछ ऐसा है, ग्रहों की स्थिति कुछ ऐसी है कि आप अगर चाहेंगे भी, या वो आपका मित्र भी अगर आपको चाहेगा कि आप उनसे मिलें, फ्रीक्वेंटली मिलें, मिलना जुलना होता रहे, प्यार मोहब्बत चलता रहे आपका और उनका, ये थोड़ा सा अभी मुझे मुश्किल लग रहा है। हालांकि आपका खर्चा तो आप बहुत कुछ करेंगे, खर्चा तो आपका धन तो काफ़ी व्यय होगा ऐसी चीज़ों पर, लेकिन बस धन ही खर्च होगा और इससे ज़्यादा कोई प्रोग्रेस हो आपके केस में वो मुझे नज़र नहीं आती। अब ये जो जुलाई का महीना है इसमें थोड़ा सा मामला एक तरीके से बस ऐसे ही रहेगा कि ठीक ठीक चल रहा है। आप अगर ये सोच रहे हो कि मैं एंजॉय करूँगा तो ग्रहों की तो एक तरफ से परमिशन नहीं है कि भाई मैं मैरिड लाइफ भी मैं अपनी सही चलाऊँगा। और देखिए कारण कुछ भी हो सकता है, अनेकों अनेक कारण हो सकते हैं। उनमें से एक कारण ये भी हो सकता है जो मैंने अभी कहा कि आपकी जो जीवन साथी है, चाहे वो आपका मेल है चाहे वो फीमेल है, उनके हेल्थ के इश्यूज़ रहेंगे, उनको लेकर के हो सकता है आप डिस्टर्ब हों, तो इस करके आप अपना एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स वाला जो रिलेशन है उस पर ज़्यादा फोकस आपका ना हो पाए, इसलिए भी उधर का मामला ठंडा रहे। तो कुछ भी कारण हो सकता है, लेकिन ultimately finally extra marital affairs में कोई प्रोग्रेस मुझे इस जुलाई 2023 में आप कन्या लगन राशि के जातकों की नहीं दिखाई पड़ती। अब आखिर में बात करेंगे जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आ चुके हैं लोग कन्या लगन राशि के जातक, कि भाई उनका कैसा रहेगा जुलाई 2023 में, कुछ बात बनेगी, बात आगे बढ़ेगी, या फिर प्रयास जो हैं उनके रिजल्ट्स जो हैं प्रयास करने पर जीरो ही रहेंगे, या कुछ थोड़ी बहुत सफलता मिलेगी। तो आइए जानते हैं। तो साथियों आपसे बताना चाहते हैं कि जो आप प्रेजेंटली न अपने नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आ चुके हैं उसकी वजह से मेंटली तो आप काफ़ी बॉदर्ड हैं, दिमागी तौर पे तो आप हिले हुए हैं, परेशान हैं दिल और दिमाग दोनों से। और आपका अगर स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा है, और अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो आपका काम में दिल नहीं लग रहा है, और अगर आप कोई व्यापार कर रहे हैं, कोई भी धंधा कर रहे हैं या कोई भी काम करते हैं आप, उसमें आपका दिल नहीं लगेगा, क्योंकि आप इस ये जो सब कुछ डेवलपमेंट हुई है और आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में पहुँचे हैं, तो उसकी वजह से आपका जो एक तरीके से माइंड है वो बहुत अपसेट है।
लेकिन अपसेट करने से कुछ नहीं होता। पहले आपको अपने आप को ठीक करना है, अपने आप को संभालना है, और आप संभालेंगे। और कब से संभालेंगे ये भी बता रहे हैं आपको जी। पहले इस जुलाई के जो सात आठ दिन हैं उसमें तो कोई प्रोग्रेस होती नहीं दिखती है। हाँ, आठ तारीख के बाद से आप अपने आप को संभालेंगे और अपनी बुद्धि का भी इस्तेमाल करेंगे कि भाई मैं तो अपना ही नुकसान कर रहा हूँ। कुछ अच्छी पॉजिटिव सोच आठ तारीख के बाद से आपके दिमाग में आनी शुरू होंगी, जो कि बहुत अच्छा है आपके लिए। अभी तक जो आपकी स्थिति बनी हुई है इससे निकलना, बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। और ये आप आठ तारीख के बाद ऐसा पॉसिबल है कि आप ये सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे कि भाई ये सब कुछ जो मेरी लाइफ में अभी चल रहा है या जो कुछ हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अपनी पूरी लाइफ स्पॉइल कर लूँ, अपने आप को भी ख़त्म कर लूँ। नहीं, ये तो महाबेवकूफ़ी है। तो आठ तारीख के बाद से थोड़ा आपके अंदर चेंजेज आएंगे और आप थोड़ा अपने दिमाग से भी काम लेना शुरू करेंगे। और तेरह तारीख के बाद से और आप पॉजिटिव सोच आपकी होती जाएगी। और सत्रह तारीख से पच्चीस तारीख के बीच का जो समय है, उस बुद्धि का आप इस्तेमाल करके अगर आप अपने मित्र से संपर्क करने की कोशिश करेंगे तो मैं इस बात की बहुत प्रबल संभावना है कि आपके मित्र की ओर से भी बहुत अच्छा और पॉजिटिव रेस्पॉन्स आपको मिल जाए। लेकिन समय ज़्यादा नहीं है, ये आप देख लीजिए। सत्रह से और पच्चीस तारीख तक के बीच का ही समय है, सत्रह जुलाई से आठ नौ दिन का। ये अगर आपने निकाल दिया सोचने विचारने में तो फिर आपको कुछ नहीं मिलने वाला, फिर आप हाथ मलते रह जाएंगे। आठ तारीख से मैंने कहा कि आप थोड़ा सा संभलने की कोशिश करेंगे, तेरह तारीख से और आप बुद्धि से अपनी काम लेंगे, और सत्रह तारीख के बाद आप अगर उनसे संपर्क करने की कोशिश करेंगे, बात करने की कोशिश करेंगे कायदे से, तो इस बात की बहुत अच्छी संभावना है कि उधर से भी आपको कुछ अच्छा सकारात्मक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिलेगा। तो ये स्थिति जो है जुलाई के महीने की आप कन्या लगन राशि के जातकों के लिए बन रही है, जिससे हमने आपको अभी अवगत कराया है। तो ये चर्चा अगर हमारी आपको पसंद आई है मेरे मित्रों, तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में अगर आप इसको शेयर करेंगे तो जो कन्या लगन राशि के दूसरे जातक हैं उनको भी इस जानकारी का लाभ मिलेगा।
और अगर आप ये चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी हमारे वीडियोस बनेंगे एस्ट्रोलॉजी के सब्जेक्ट पर, उन सभी की नोटिफिकेशन और साथ में वीडियोस आपको सीधे मिलें, तो फिर बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।